आज मैं आपको मकर संक्रांति पर सुनी जाने वाली और उसका उद्यापन करने वाली अमर सुहाग की कहानी आपको बताऊंगी। कहानी इस प्रकार है। एक ब्राह्मण के पांच बेटियां थी। पांचों शिवजी की पूजा किया करती थी, दिया जलाती थी और सुहाग की कहानी कहती और सुनती थी। चारों बेटियों का दिया तो बहुत देर तक जलता रहता था, पर पांचवी बेटी का दिया जल्दी ही बुझ जाता था। बेटी ने घर आकर अपनी माँ से कहा। तब माँ बोली कि बेटी, तू उसमें घी ज़्यादा डालकर जलाया कर। थोड़े समय बाद पांचों बेटियों का विवाह हो गया। चारों बेटियां तो बहुत धनवान थी और पांचवी बेटी के घर गरीबी थी। उसका आदमी रोज कमा कर लाता और खाता, फिर भी वो संतोष रखती थी। एक दिन पांचवी बेटी का पति थोड़ी सी लकड़ी लेकर आया। तब उसने पूछा, आज इतनी सी लकड़ियाँ कैसे लाए हो? तब पति बोला कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। इस पर पांचवी बेटी ने कहा कि उसने कोई बात नहीं। दूसरे दिन उसका पति जंगल जाने लगा। तब बेटी ने कहा कि मैं भी आपके साथ चलूँगी। दोनों लकड़ी काटने लगे। थोड़ी ही लकड़ियाँ काटी होगी कि पति की तबीयत बिगड़ने लगी और वह बेहोश होकर गिर पड़ा। जंगल में उसे दूर दूर तक कोई भी दिखाई नहीं दिया। यदि वह साथ लावे तो कैसे लेकर आवे? उसे छोड़कर भी नहीं जा सकती थी। वह पति का सिर गोद में रखकर विलाप करने लगी। उसने सोचा कि मैंने क्या पाप किया है कि मेरा पति उठता ही नहीं है। उसी समय shiv parvati जी पृथ्वी पर भ्रमण करते हुए आए। शिव जी पार्वती से बोले, देखो इसके साथ कितना बुरा हुआ है। तब पार्वती जी बोली, हे भोलेनाथ, हमें उसकी मदद करनी चाहिए। तब शिव जी पार्वती उसके पास आए और सारी बात पूछने लगे। तब उसने आप बीती सारी बातें बता दी। सुनकर शिवजी बोले, यह तो मर गया है, इसको लेकर घर क्यों नहीं जाती हो? तब बेटी बोली, मैं तो कहीं भी नहीं जाऊंगी, और रोने लगी। शिवजी को दया आ गई और बोले, तू वही है ना जिसका दिया जल्दी बुझ जाता था? उसने कहा, हाँ। तब शिवजी बोले, तूने दिया तो जलाया, पर सुहाग की कहानी कभी भी पूरी नहीं सुनी। बेटी शिवजी के पैर पड़कर बोली, मेरे पति को जीवित कर दो, आप जो भी कहेंगे वह मैं सब कुछ करूँगी। शिवजी ने अमृत के छींटे दिए और उसका पति अंगड़ाई लेकर उठ बैठा। वह बोला, मुझे तो बहुत नींद आई।
तब वह बोली, ऐसी नींद दुश्मन को भी नहीं आवे, चलो अपने घर चलते हैं, मुझे सुहाग का उद्यापन करना है। उद्यापन में पांच स्टील की कटोरियाँ, पांच चूड़े, मोली, सिंदूर, बिंदी, काजल, ब्लाउज पीस, श्रद्धा अनुसार सुहाग सामग्री और रुपये पांचों कटोरियों में रखकर मंदिर में या ब्राह्मणों को देना चाहिए। स्टील की कटोरियों में सारा सामान व ब्लाउज पीस महादेव के मंदिर में चढ़ाना चाहिए और एक स्टील के दीपक में बत्ती व घी डालकर महादेव की जोत जलानी चाहिए। बची हुई चार कटोरियाँ सुहाग सामग्री बहन बेटियों के या या सुहागनों को बांट देना चाहिए। उसी विधि विधान से घर आकर उद्यापन किया, उसकी सारी परेशानियां दूर हो गई, घर में ठाट बाट हो गए और दोनों पति पत्नी संतान के साथ सुखपूर्वक रहने लगे। हे महादेव महाराज, हे पार्वती माता, जैसे आपने उसकी रक्षा करी वैसी सबकी करना। कहानी कहने वाले, सुनने वाले और हुंकारा भरने वाले सभी की रक्षा करना। अब इस कहानी की यह कहानी sakranti पर सुनकर उसका उद्यापन कर देना चाहिए। उद्यापन विधि इस प्रकार है। स्टील की पांच कटोरियाँ लेवे, उसमें सुहाग की सामग्री जैसे चूड़ा, काजल, टीकी, बिंदी, ब्लाउज पीस और दक्षिणा और जो भी सुहाग का सामान है वो सब उसमें रख करके और उसमें दक्षिणा रख देना चाहिए। और एक कटोरी तो शिव जी के मंदिर में ले जाके चढ़ाना चाहिए और स्टील के दीपक में Diya जलाना चाहिए और फिर चार कटोरियाँ हैं वो अपने साथ ले आना चाहिए और किसी सुहागन स्त्री को देना चाहिए। इस प्रकार उद्यापन विधि पूरी होती है। यदि आपको जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।